हेलो फ्रेंड्स, आज मैं लेकर आई हूँ सर्दियों की बहुत ही ख़ास, बहुत ही स्पेशल शकरकंदी की रेसिपी। तो बनाना बेहद ही आसान है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो इसे आज हम बहुत ही इंस्टेंट तरीके से बनाकर तैयार करेंगे। तो चलते हैं इसे बनाने के लिए। तो उससे पहले फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और अभी तक आपने मेरे चैनल subscribe नहीं किया तो प्लीज़ subscribe कीजिएगा। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर देखिए एक किलो shakarkandi ली है। तो ये देखिए लाल कलर की shakarkandi है, आप कोई सी भी shakarkandi ले सकते हैं। तो हमारे यहाँ पर तो देखिए इसे shakarkandi बोला जाता है, तो आपके वहाँ इसे क्या बोला जाता है मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। तो मैंने यहाँ पर देखिए इस तरह की एक भगोनी ली है, तो आप भगोनी की जगह कढ़ाई भी ले सकते हैं। तो अब यहाँ पर हम लेंगे बालू रेत, यानी जो मिट्टी होती है, बूढ़ा होती है, वो लेंगे। तो आप इसकी जगह बजरी भी ले सकते हैं, यानी जो मकान बनाते हैं वो बजरी ले सकते हैं। तो इसे हमें अच्छे से सेट कर लेना है भगोनी में। अब यहाँ पर हम पानी लेंगे, तो पानी हम इसमें थोड़ा सा डालेंगे, यानी थोड़ा सा इसके ऊपर डालेंगे। तो अब पानी हमें इसमें ज़्यादा नहीं डालना है, तो ध्यान रहे कि हमें हाथ से इसमें थोड़ा सा ही पानी डालना है। तो इस तरह हम पानी डाल देंगे और पानी डालने के बाद यहाँ पर हमने जो shakarkandi ली है उन्हें हम इन्हें अच्छे से लगा देंगे, यानी अच्छे से रख देंगे। तो आप चाहें तो इसमें एक साथ बहुत सारी भी लगा सकते हैं, तो बहुत ही आसानी से सिक कर तैयार हो जाती हैं। तो देखिए मैंने सभी को इसमें अच्छे से रख दिया है। तो अब यहाँ पर हम देखिए फिर से इसके ऊपर थोड़ा सा पानी और डालेंगे। तो पानी हमें इसमें ज़्यादा नहीं डालना है, पानी के हमें थोड़े से ही इसमें छींटे देने हैं, जिससे कि अच्छे से इनकी सिकाई हो जाए। तो इसे अब हम ढक कर के चार से पाँच मिनट के लिए अच्छे से पका लेंगे और ये बहुत ही आसानी से सिक जाती है, यानी चार से पाँच मिनट में पककर तैयार हो जाती है। तो मुझे देखिए तीन मिनट हो गए हैं, तो मैंने इसको बीच में एक बार चेक कर लिया है। तो इस तरह हम देखिए अच्छे से इसे चेक कर लेंगे कि अभी हमारे shakarkandi पकी है नहीं पकी है। तो यहाँ देखिए हमने इसको फिर से चेक कर लिया है। यहाँ हम एक नाइफ़ लेंगे और इसको हम डालेंगे, यानी अच्छे से ये पकी है नहीं पकी है। तो इसमें देखिए अभी थोड़ी और पकने में टाइम है, तो एक मिनट और ढक करके रख देंगे। तो ध्यान रहे कि जो आप इसे कवर करते हो वो अच्छे से कवर होना चाहिए, नहीं भाप बाहर नहीं निकलनी चाहिए। तो देखिए हमारी अच्छे से shakarkandi बन चुकी है, यानी अच्छे से पक चुकी हैं। तो इन्हें हम निकाल लेंगे। तो इसी तरह हमें देखिए सभी को एक एक करके अच्छे से निकाल लेना है। तो यहाँ देखिए हमारी सभी shakarkandi अच्छे से हमने निकाल ली एक बर्तन में। यानी आप इस तरह बनाओगे खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। आपने पानी की तो कई बार बनाई होगी, आप एक बार इस तरह ज़रूर बनाकर खाइएगा, खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो बच्चे इसके दीवाने हो जाएंगे, आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो यहाँ देखिए हम इसके छिलके को हटा देंगे। तो इसी तरह देखिए सभी shakarkandi के हमें छिलके को हटाकर तैयार करना है।
और ये इसका छिलका है, बहुत ही आसानी से निकल जाता है। तो देखिए मैंने इसको अच्छे से तैयार कर लिया है। तो इसी तरह देखिए हमें सभी को अच्छे से छिलके को हटा लेना है, यानी अच्छे से इस तरह छील कर तैयार कर लेना है। तो आप चाहें तो इसे ऐसे भी खा सकते हैं या फिर इसे छोटी छोटी पीसों में कट कर लें। तो मैंने यहाँ पर देखिए इसे छोटी छोटी पीसों में कट किया है, यानी खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। फ्रेंड्स, आप एक बार इसे बनाओगे तो मेरी गारंटी है आपके बच्चे हफ्ते में इसे दो से तीन बार ज़रूर बनवाएंगे, क्योंकि खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो पानी की जो shakarkandi होती है नहीं, जो हम पानी में उबालते हैं वो थोड़ी खाने में मीठी नहीं लगती है और ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है और हमारा बहुत ज़्यादा टाइम भी लग, नहीं लगता इसे बनाने में। बनाना बेहद ही आसान है। तो इस तरह हम देखिए सभी को अच्छे से कट कर लेंगे। तो मैं आपको दिखा दूं, देखिए बहुत ही अच्छी सिक्कर तैयार हुई है और खाने में बहुत ही अच्छी लगती है। तो मैं आपको याद दिला दूं कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा और हाँ, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा। तो मिलते हैं अगली एक ऐसी वीडियो में, तब तक के लिए।